नमस्कार दोस्तों, मैं वर्षा गौतम आपकी yoga एक्सपर्ट स्वागत करती हूँ आपका केयर वर्ल्ड चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आसन की जिसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो अस्थमा, डायबिटीज़, स्लिप डिस्क और इसके साथ में थायराइड, सर्वाइकल की प्रॉब्लम, ओबेसिटी या अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है तो सिर्फ एक आसन आपकी हेल्प कर सकता है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Bhujangasana की। Bhujangasana के जितने बेनिफिट्स बताए जाए फ्रेंड्स उतने कम हैं। और हाँ, ये डिप्रेशन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक आसन है। तो आइए सीखते हैं एक बार Bhujangasana कि इस आसन को किस तरीके से करना है। Bhujangasana करने के लिए सबसे पहले हमें अपने पेट के बल लेट जाना है, कुछ इस तरीके से। अपने हाथों को अपनी चेस्ट के पास रखें और डीप इनहेल करते हुए अपनी एल्बो को पूरा स्ट्रेच करें और अपने पैरों को मिलाकर रखें। जितनी देर आपसे रुका जाए इसको होल्ड करें और फिर धीरे से एक्सहेल करते हुए वापस आ जाएं और मकरासन में रेस्ट करें। मकरासन में यानी कि अपने पैरों को खोल लें और अपने हाथों का इस तरीके से पिलो बनाकर अपने फेस को रखकर रेस्ट करें। अब धीरे से उठकर बैठ जाएं। तो फ्रेंड, ये था हमारा Bhujangasana. तो आइए जान लेते हैं कि Bhujangasana के कॉन्ट्राइंडिकेशंस कौन-कौन से हैं, कि किन लोगों को इस आसन का अभ्यास नहीं करना चाहिए। तो अगर सबसे पहले बात करें तो प्रेग्नेंट लेडी को इस आसन का अभ्यास नहीं करना चाहिए। और अगर आपको पेट के अल्सर की प्रॉब्लम है या हर्निया की प्रॉब्लम है तो भी इस आसन का अभ्यास ना करें। और अगर आपको स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम है तो इस आसन का अभ्यास ध्यान से करें। तो फ्रेंड्स, ये था Bhujangasana. अगले आसन के लिए फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहें केयर वर्ल्ड चैनल।